देश की जनता को सबसे पहले मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ कि लगबग आजादी के 77 साल बाद अपराधिक न्याय प्रणाली हमारी क्रिमिनल जस्टिस सिस्टिम पून तया स्वदेशी हो रही है और भारतिय इतोज के आधार पर ये चलेगी 75 साल के बाद इस कानूनों पर विचार हुआ और ये कानून जब आज से हर ठाने में अपना काम करना चालू करेंगे तब अंग्रे जोके बनाए हुए कानून निरस्थ होकर भारत की संसदने बनाए हुए कानून आए बंड की जगे नियाय लेगा देरी की जगे स्पीडी ट्राइल और स्पीडी जश्टीस मिलेगा और पहले सी पुलिस के अधिकारों की रक्षा की गई थी अब पिडीतों के अधिकारों की रक्षा और जो कंप्लेनन्ट है इसके भी अधिकारों की रक्षा करने का काम होगा तो एक नए नजरिये के साथ इतिनों कानून आज सुबह से ही मतलब कल मद्दे रात्तरी से काम करना सुरू किये हैं अब इंडियन पिनल कोड जिसको आईपीसी कहते थे 1807 से जो कानून था इसकी जगे बी एनेस भारतिय न्याई सहिता आएगी क्रिमिनल प्रोसिजर कोड जिसको CRPC कहते थे जो 1898 से अमल में था इसकी जगे भारतिय नागरिक सुरक्षाक सहिता बी एनेस एस आएंगे और इंडियन एविडेंस एक्ट 1872 से जो इस देश की क्रिमिनल जस्टिस सिस्टिम को गवन करता था इसकी जगे भारतिय साक्स अधिनियम बी एसे लागू होगा तो बी एनेस बी एनेसस और बी एससे के लागूने से पूरी न्याय प्रणाली का अप्राधिक कानूनों की स्पून अतया इसके अंदर हम कह सकते अब भारतिय आत्मा है इसके धेर सारे प्रावदान ऐसे किये गए हैं जिससे कई समूहों को फाइदा होगा कई सारी दफाएं जो अंग्रेजों के समय से विवाद में रही इसको हटाकर आज के समय के अनुकूल धाराये जोड़ी गई है और कई सारी ऐसी चीज़े जिससे भारतिय नागरिकों को परिशानी थी इसको अठाकर नए प्रावदान किये गए हैं सबसे पहले हमने इसमें हमारे समिधान के स्प्रीट के तहट डफाओं की और चेक्टर्स की प्राविटी तैकी है सबसे पहली प्राविटी महिलाओ और बच्चों के अपराद को दी गई हैं और मैं मानता हूं कि एक करने की बहुत समय से पहले जरूय थी एक पुरा अध्याय इसमें जोड़ा गया हैं जिसमें 35 धारा हैं और 13 प्रावदान हैं जिसमें गैंग रैप के लिए अब 20 साल की सजा या तो कारावास आजिवन कारावास नाबालिक के साथ बलातकर में मौत की सजा जूठा वादा पहचान छिपा कर सोशन करने वालों के लिए भी अलग से अपराद बनाया गया है पहले सुपरिंग कौर्ट के जज्जमेंट से चलता था पिडिता का बयान उसके घर पर महिला अधिकारियों की उपस्तिती में और अपने परिजनों की उपस्तिती में लेने का भी प्रावदान किया है और इसके साथ-साथ ओनलाइन एफायर की विवस्ता से भी धेर सारी उत्पिदन के आप सामना कर रहे ही महिला एमब्रेशमें से बच पाएगी ऐसा हमारा मानना है सालों से देश भर में मौब लिंचिंग के अपराद के लिए कानून में कोई प्रावधान नहीं था प्रावधान करने की मांग होती थी पहली बार मौब लिंचिंग को परिभासित किया गया है नसल जाती समुदाय लिंग जन्मस्तान भासा और अन्य कारणों से जो मौब लिंचिंग होता है इसमें साथ बर्स के कारावास से लेकर मृत्यू की सजा और आजिवन कारावास तक इसके अंदर जोड़ा गया है तो बहुत बड़े समय से जो मांग थी वो पूरी होने जा रहे हैं राद दो एक ऐसा कानून था जो अंग्रेजों ने अपने शासन की रक्षा के लिए बनाया था चाहे मत्मा गांदी हो चाहे ति केशरी पर प्रतिबन लगाए गया था वो अपने राज्य की सुरक्षा के लिए अंग्रेजों ने बनाया हुआ कानून था राद्रों को हमने जड़ से समाप्त कर दिया है और देश विरोधी हरकतों के लिए नई धारा लेकर आये हैं पहले स्टेट्मेंट देना गुना था अब भारत की एक्ता और अखंडिक्ता को शतिग्रस्त करने के लिए ये कानून अमल में आएगा तो आजादी के इतने सालों के बाद ये कानून में बढ़ला हुआ है जो एक बहुत बड़ा परिचायक है हमारे सम्विदान के स्पिरिट का मैं आप सभी के सामने बड़े विश्वास के साथ कहता हूँ कि इतीनों कानूनों के पूर्ण स्पिरिट के साथ देश भर में लागू होने के बाद एक कानून सबसे आधूनिक न्याय प्रणाली का सर्जन करेंगे टेकनोलोजी को हमने नरकेवल अपनाया है आने वाले 50 सालों तक टेकनोलोजी में जो भी अनुसंदान होने की संभावना हैं ये सब को कानून के अंदर हमने व्याक्या के तौर पर समाहित किया है जैसे आने वाले समय में भी जो अनुसंदान होंगे वो व्याक्याहित किये ये विश्व की सबसे आधुनिक न्याय प्रणालिक बनेगी इसका मुझे विश्वास है कॉम्पिटराइजेशन की प्रक्रिया ओल्डेडी पूरी हो गई है 99.9 तत्सत ठाने कॉम्पिटराइज हो चुके हैं ये रेकोर्ड जनरेट करने की प्रक्रिया भी हमने 19 2019 से ही सीट और जबाब ये सबी डीजिटल होगा किसी को बड़े बड़े जैरोक्स निकाल कर करने की जरूरत नहीं है एक लाग पेज की चार सीट भी एक छोटे से पेंड्राइव से जजीज के सामने जाएगी और पक्षकरताओं को दिये जाएगी 90 दिन के अंदर इस कानून में पीडित को जिन्होंने न्याई की गुहार की है उनको अपने क्रेस का प्रोग्रेस ऑटोमेटिकली ओनलाइन बेजा जाएगा हमने इसके अंदर साथ साल और उससे ज्यादा सजा वाले सभी गुना में फोरेंसिक की टीम की विजिट को कमपलसरी करकर फोरेंसिक एविडेंस इसको कानूनी जामा पहनाने का काम किया है मैं मानता हूं कि इससे बहुत फाइदा होगा दो सिद्धी का प्रमान हम बहुत आगे तक ले जा पाएंगे साक्सों की रेकोरिंग और जाच परतल में रेकोरिंग की अनुमती दी है विडियो ग्राफिको सर्च और सिजर के वक् पिडिता का इबायान को भी कानूनी माना गया है और कौट में ओडियो वीडियो के मध्यम से पेसी करने क्या भी प्रावदान हमने किया है इपेसी में गवा, आरोपी, विसेशग्या और पिडित सभी को कानूनी जामा पहनागने का काम किया है इसमें जो फोरंसिक को अनिवारिया बनाया गया है इसको हमने दूर दर सीता पुर्व काम करकर नेशनल फॉरेंटिक साइंस लेबरेटरी 2020 में बना कर इसके लिए ट्रेन मेंड पावर का सर्जन का काम और डेडिक कर चुके हैं मुझे पूरा भरोसा है कि तीन साल के बाद इस देश में हर साल 40,000 से ज्यादा ट्रेन मेंड पावर का फोर्स हमारी कानूनी क्रिमिनल जस्टिस सिस्टिम की सेवा में उपलब्ध होगा कन्विशन का रेशियो इसके माध्यम से 90 प्रतिसत तक ले जाने का हमने प्रावधान किया है और फोरेंसिक इंफ्रस्ट्रक्चर को बढ़ाने के लिए अभी-भी हमारी कैबिनेट ने लिने किया है और नौ राज्यों में फोरेंसिक साइंस उनिवर्सिटी के केमपर्स खोले जाएंगे और छे सेंटरल फोरेंसिक लेबरिटरीज को भी हमने करा है एक कानून विक्टिम सेंट्रिक है पहले दिनों तक किसी को पूलिस ले जाती थी परिवार वालों को कॉर्ट में आना पड़ता था अब हमने कंपल्सरी किया है कि हर थाने में रजिस्टर होगा और यी रजिस्टर भी होगा कि कौन सा अपरादी पूलिस की कश्टडी में है जिससे हेबियस के माध्यम से कौर्ट में नहीं जाना पड़ेगा तलासी और रेड दोनों स्थिति में वीडियो ग्राफिक की जाएगी जिससे पूलिस के अधीकारों का दुरूपयोग नहों पाए और हमने अपरादियों को बेल को भी लंबे समय तक लंबिक केसों में कानूनन बना दिया है जिसमें एक निस्चित समय मर्यादा अपराद के अंदर जो सजा है उसके अनुपात में हो जाने के बाद जेल सुपरिटेंडन की जिम्मेदारी होगी कि इसको बेल पर रिखा किया जाए तो इसके लिए कौर्ट में किसी को जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी इसके विक्टिम को अपनी बात रखने का मौका मिलेगा इंफर्मेशन का अधिकार मिलेगा और नुक्सान के लिए एक शती पूर्टी का भी अधिकार पहली बार भारतिय कानूनों में हम करने जा रहे हैं जीरो एफायर विक्टिम की एफायर की प्रतिकी निसुल्क प्राप्ति और 90 दिन में जांच का रिपोर्ट देने से इससे बहुत बड़ा फायदा होगा समय पर न्याय लगबग लगबग 35 न्याय प्रणाली की 35 धाराओं में हमने समय मर्यादा निस्चिक की हैं और ये टेकनिक के आधार पर प्रोसीडिंग्स होने के कारण भी समय पर नाइब मिलेगा तीन दिन में एफायर दर्च करनी है साथ दिन के बीतर जांच रिपोर्ट पीडिता के सारवजनी करनी है साथ दिन के अंदर ही अपराद ताई करने है और घुसित अपरादियों के खिलाब 90 दिन के अंदर मुकदमा कायम करना है और अपरादीक मामलों में मुकदमे की सुनवाई के बाद ज्यादा से ज्यादा 45 दिन के अंदर जज्जमेंट की घुसना करनी है तो कई जगे पे हमने समय को कम करकर बाध्य करकर हमने जल्दी से न्याय मिल पाई इस दिसा में काम किया है हमने तीन वर्ष से कम कारावास में साट वर्ष से अधिक उम्रक में के लोग जो है इसमें पूलिस अध्युकार्य की पूर्व अनुमती एरेश के लिए अनिवार्य करी है गिरपतार व्यक्ति को 24 घंटे में मेजिस्ट्रेट के सामने ले जाने का प्रावधान भी कानूनी बनाया है और 20 से ऐसी ज्यादा धारा हैं जिसमें पूलिस की जवाब देही हमने सुनिस्चीत करी है पहली बार P.E. का भी हमने प्रावधान इसके अंदर के रहा है साक्षो के सबन में भी टेक्नोलोजी को हमने बढ़ावा दिया है इलेक्ट्रिनिक सास्षो के प्रती विश्वस्त नेता बड़े इसके लिए कानूनी प्रावधान कड़े किये है सर्वर लोग, स्थान सबंदी साक्षर और वॉइसमेल इस सब की व्याख्याएं की गई है अब न्याय प्रक्रिया सम्विदान की आठवी अनुसुचि में आने वाली सभी भासाओं में काम करती हो जाएगी हमारी स्थानिय भासाओं के लिए बहुत बड़ा फैसला है हमारा पूरा सौप्ट्वेर जो बनेगा वो आठवी अनुसुचि में आने वाली सभी भासाओं में बनेगा कानून बनने के बाद, संसदने पारित करने के बाद, तयारी के लिए धेर सारा प्रयास भारेस सरकार के गुरू मंत्रा ले और हर राज्य के गुरू मंत्रा ले और जस्टीस मंत्रा लेने किया है लगबग लगबग साड़े 22 लाग पूलिस कर्मियों की ट्रेनिंग के लिए 12,000 मास्टर ट्रेनर्स बना दिये गए कई इंस्टिटिशन को अधिकृत किया गया और 23,992 मास्टर ट्रेनर अब तक ट्रेन हो चुके है जुडिस्यरी में 21,000 सबोडिनेट जुडिस्यरी का ट्रेनिंग हो चुका है और इसके लिए भी आगे पर मास्टर ट्रेनर्स की कई बैच स्थानिय भासाओं में तयार हो गई है 20,000 पॉब्लिक प्रोसिक्यूटर्स को ट्रेन किया गया है और लगबग लगबग हर प्रोसिक्यूटर को एक एप दे दिया गया है और नए कानून छापे हुए दिये गये है कि पूरा नी धारा कौन सी थी नई धारा कौन सी है प्रिजन के 21,224 कर्मचार्यों का ट्रेनिंग हुआ है और फोरेंसिक के 4,000 कर्मचार्यों का ट्रेनिंग हुआ है पूल मिलाकर ट्रेनिंग की संख्या पूलिस में 6 लाग, प्रोसिक्विशन में 4 जार, जुडिस्यरी में लगबग 20 जार, फोरेंसिक में भी 4 जार, और प्रिजन में 10,800 मास्टर टाम कर रहे हैं. मित्रों के सहिता के लिए कुछ विपक्स के मित्र, अलग अलग बातें मेडिया के सामने रख रहे हैं, कि अभी ट्रेनिंग नहीं हुए, चर्चा नहीं हुए, मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ, कि लोग सभा में कुल मिलाकर 9 गंटा और 29 मिनिट चर्चा हुई हैं, 34 सदस ने इसके अंदर पाटिसिपेट किया हैं, राजे सभा में 6 गंटा और 70 मिनिट चर्चा हुई, 40 सदस्यों ने पाटिसिपेट किया है, एक ये भी जूट चलाया जा रहा है, कि सबको बाल निकालने के बाद ये बिल लायागा, बील, बिजनेस, एडवाईजरी कमिटी में प हिस्सा लेना नहीं चाहते थे, और दोनों सदोनों में 14 तारिक में लोग सभा में 96 और राजे सभा में 46 सदस्यों ने ऐसी हरकते की, जिससे पिठासीन अधिकारी उनको बाहर करने के लिए मजबूर हो जाए, फिर भी एक अप्शन था, ये बहुत बड़ा दूरगामी परि इसके पहले भी मैंने 2020 में सभी संसदों को पत्र लग कर उनके सुझाओ मागे थे, सभी मुख्यमंट्रियों को पत्र लिग कर उनके सुझाओ मागे थे, सभी सुप्रिम कौर्ट के सन्मानिय नियायदीसों को पत्र लग कर उनके सुझाओ मागे थे, सभी हाई कौर्ट के च सिर्जश्ट्रीस को पत्र लिख कर सुझाओ मागे थे गुरू सचीव जी ने सभी IPS अफसरों से सुझाओ मागे थे और ये सब सुझाओ मिल मिलाकर मैंने खूद अधिकारियों की बैठक को अलग करें तो मैंने खूद 158 बार इसकी मिमान सा करकर बैठक करकर विचार करकर एक बिल को भी संसद ने ऐसे ही पारित नहीं किया है गुरू विभाग की समीति के सापास ये बिल को बेजा गया धाई महिना या तो तीन महिना इस पर विशद चर्चा हुई सभी दल के संसदों ने इसके अंदर हिस्सा लिया है अपने सुझाओ को रखा है चार पाच पोलिट फिर से कैबिनेट ने पारित किया और पारित करने के बाद सदन के सामने रखा गया इतने बड़े सद्यों के बाद हो रहे हैं सुधार को पोलिटिकल कलर देना मैं मानता हूँ ठीक नहीं है मेरे तो सभी विपक्स के साथियों से विन्नति है पोलिटिक्स करने के धे सारे आराम से कर ये बोड़ेश, कोई चिंता नहीं, हम भी जवाब देंगे, मगर ये कानून देश के 140 करोड नागरीकों को, सम्विधान का जो स्पिरीट है, न्याय और आत्मसन्मान, वो समय पर दिलाने की एक एक्ससाइज है, तो आप सभी लोग इसमें कॉपरेट करिये, और मै मानता हूँ कि जिसको भी कुछ कहना है, मेरा दप्तर हमेशा कुला है, मैं अवेलेबल हूँ, मिलने से पहले रोड पर जाना मैं मानता हूँ ठीक नहीं, चर्चा करनी चाहिए, कुछ भी हो, बात करनी चाहिए, और मेरा स्पष्ट मत है, जो मैं आज बेबात तरीके से आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ, रेकोर्ड के आधार पर कह सकता हूँ, मैं भारत के आजादी के बाद किसी भी कानून पर पारित कराने के लिए इतनी लंबी चर्चा का प्रोसेस नहीं हुआ है, यह मैं रेकोर्ड पर कहने के लिए तयार हूँ, चार साल तक इस पर विचार हुआ और अगर आपको अभी भी कुछ कहना है तो आप जरूर राइए मैं सुनने के लिए तैयार हूँ मगर कुरूपिया इस कानून को पब्लीक तक इसकी सेवा करने देने का मौका देना चाहिए समय पर न्याय मिलेगा तो देश का भला होगा समीदान की सुरक् और आत्मसन्मान की भावनाओं को नागरिक प्राप्त कर पाएंगे तो देश का बलाग होगा और सबसे बड़ा बदलाव है हमने थोड़े धैरिये के साथ टिथिंग प्रॉब्लेम को देश की जनता ने भी बड़े धैरिये के साथ लेकर सिस्टिम को सुधाने का मौका दे कहना चाहिए और मैं सभी दलों से भी कहना चाहता हूं कि रादनिती से उपर उटकर आप इसका समर्धन करिए और जो भी सुझाव जनता के हीत में है लेकर आए हम इस पर जर्चा करने के लिए तयार है